हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे खिलाडी की, जिसने नकेवल भारतिय क्रिकेट को नई उंचाईयों तक पहुँचाया, बलकि अपनी कप्तानी से दुनिया को दिखाया की असली लीडर्शिप क्या होती है? हम बात कर रहे हैं महेंदर सिंग धोनी की. धोनी ने टिकेट कलेक्टर की नौकरी छोड़कर विश्व विजेता बनने का सफर तै किया. तो चलिए, जानते हैं धोनी की जिन्दगी के इस अद्भुत सफर के बारे में. साथ जुलाई 1981 को अविभाजित पिहार के रांची में जन्मे महेंदर सिंग धोनी का बचपन फुटबॉल खेलते हुए बीता. उन्हें गोल कीपर बनना पसंद था. लेकिन स्कूल के क्रिकेट कोच ने उनकी प्रतिभा को पहचाना और उन्हें क्रिकेट खेलने के लिए प्रेरित किया. धीरे धीरे उनका जुकाव क्रिकेट की और बढ़ा और उन्होंने इस खेल में अपने कदम जमाने शुरू किये. धोनी ने अपने करियर की शुरुआत रेलवे में टिकेट कलेक्टर के तौर पर की लेकिन उनका दिल क्रिकेट में था उन्होंने नौकरी छोड़कर पूरी तरह से क्रिकेट पर ध्यान दिया और मेहंत और लगन से इस खेल में सफलता हासिल की साल 2004 में धोनी ने भारतिय क्रिकेट टीम के लिए अपना वंडे डेब्यू किया भले ही अपने पहले मैच में वह शून्य पर आउट हो गए थे लेकिन जल्द ही उन्होंने अपनी बैटिंग कोशल से सब को प्रभावित किया धोनी के नेत्रित्व में भार्तिय टीम ने 2007 में T20 World Cup 2011 में Wonday World Cup और 2013 में Champions Trophy जीती वह दुनिया के एक लोते कप्तान हैं जिन्होंने ये तीनों trophy जीती हैं धोनी की कप्तानी में भारतिय टीम ने 28 सालों बाद 2011 में Wonday World Cup जीता फाइनल मैच में धोनी ने तूफानी 91 रन बनाए और टीम को जीत दिलाई आज भी उनका वहविजी चक्का फैंस के दिलों में ताजा है धोनी सिर्फ बहतरीन बलेबाज ही नहीं बलकि एक शांदार विकेट कीपर भी है उनकी विकेट कीपिंग चीते की फूर्ती से कम नहीं थी उनकी तेजी से की गई स्टंपिंग और सटीक निशाने वाली थ्रो आज भी याद की जाती है धोनी ने 15 अगस्त 2020 को इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायर्मेंट ले लिया लेकिन उनकी फैन फॉलोइंग में कोई कमी नहीं आई वह आज भी IPL में चिन्नई सुपर किंग्स के लिए खेल रहे हैं और फैन्स उनकी बैटिंग देखने के लिए बेताब रहते हैं धोनी ने IPL में चिन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी छोड़ दी है और अब वह एक खिलाडी के तौर पर टीम का हिस्सा है उनकी कप्तानी में CSK ने पाँच बार IPL की ट्रॉफी जीती है धोनी ने भारतिय टीम के लिए 90 टेस्ट मैचों में 4,876 रन बनाई है 350 वंडे मैचों में उन्होंने 10,773 रन बनाई जिसमें 10 शतक शामिल है वही 98 टीबीस आई मैचों में उनके नाम पर 1617 रन दर्ज है महिंद्र सिंग धोनी का सफर किसी प्रेरना से कम नहीं है उन्होंने एक छोटे से कसबे से निकल कर विश्व क्रिकिट में अपना नाम सुनरे अक्षरों में दर्ज कराया धोनी का शांत सुभाब, उशल नेतरित्व और खेल के प्रती समर्पन उन्हें हमेशा एक महान खिलाडी के रूप में यादकार बनाए रखेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें नीचे कमेंस में हमें बताएं कि आपको धोनी का कौन सा पल सबसे ज़्यादा पसंद है धन्यवाद